आज परदानमंत्री नरेंद मोदी की परिख्या पे चर्चा और फिलालन तालकत्राइश स्टेडियम में जहां पे बच्चे हैं क्या कहेंगे कितनी एक्साइटिड हैं मैं बहुत एक्साइटिड हूँ मोदी जी से मिलने जा रहे हैं हम लोग बहुत विश्वास नहीं हो रहा कि हां सची आये हैं यहां पर और और भी कुछ बच्चे हैं अब बताई कि क्या मन में सूचके आये थे पहले से एक्चुली मेरे मेरा फर्स टाइम है कि मैं सर से मिलने जा रही हूं और यह बहुत बढ़ा ओनर है और मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ कि मलब उनकी बातों स से हम हमेशा से सुनते आये हैं और इतना ज्यादा मोटीवेट होते हैं कि और भी ज्यादा मोटीवेट हूंगी जिससे मैं बहुत अच्छा परफॉर्म कर सुखूंगी और उसके लिए आइम रियाली रियाली वैरी फीलिंग प्राउड टूमाय टीचर जिन्हों ने मुझे यह मौका दिये कि मैं आज मिलू उनसे तो यहां पर प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी बच्चों से परिक्षा पर कारेकरम चर्चा जो है उसकारेकरम के दौरान 11 बजे रूबरू होंगे और यह ताल कर ट्राय स्ट्रेडियम है जहां पर आप देख सकते हैं कि इस तरीके से प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी से रूबरू होंगे उनके सवाल का जवाब प्रधान मंत्री देंगे और हमने देखा है कि इस बार जो है जो आकरे कह रहे हैं 38 लाग से जादा बच्चों ने देश के रगलग कोने से इस कारेकरम को सुनने के लिए रेजिस्ट्रेशन करव पिछली बार ये तादाद करीब 16 लाग क्या सपास थी और जब शुरुआत हुई थी परिक्षा पे चर्चा की तो करीब 15-20,000 बच्चों ने रेजिस्ट्रेशन करवाया था तो आप इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि किस कदर ये जो कारेकरम है परिक्षा पे चर्च जिसके जरीए जो सवाल होते हैं जो जिग्यासाए होती हैं जो तनाव होता है उसको प्रहानमंत्री नर्मोदी दूर करने की कोशिश करते हैं और सीधे तोर पे मुखातिब होते हैं कुछ सवाल यहां पर जो बच्चे होते हैं उनकी लिए जाते हैं और कुछ सवाल जो ऑन 15-20,000 बच्चों ने रेजिस्ट्रेशन करवाया था जब यह कारिकरम पर शुरुआत हुई थी और इस बार 38,000,000 से जादा बच्चों ने इस कारिकरम को सुनने के लिए रेजिस्ट्रेशन करवाया है तो 11 बचे धानती नयंद्र मोदी की बच्चों के साथ परिक्षा पे चर्चा होगी जिसमें सवाल जबाब लिए जाएंगे उनकी जियासाओं को विराम दिया जाएगा